हाउ डू फिक्स सैंसरंग गènक्सी कोर टू स्क्रीन फ्लिकरिंग प्रॉब्लम नमस्कार डोस्तों सुआगणर आप सभी का तिकराच यूटूब चैनल पर तो दोस्तो आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है स्क्रीन फ्लिकरिंग प्रॉब्लम सॉल्फ कर सकते हैं या पर दोस्तो आपने कई बार नोटिस क्या होगा आपके डिवाइस में कभी कबार इस तरह के का इशू आ जाते हैं अगर साफियर के वज़े से कुछ भी प्रॉब्लम हो रहा है कि अध्र में इसे प्रॉडक्र करते हैं अधर हड़ वेर में प्रॉब्लम है या फिर आपको दिस्प्लेइल क्रेक हो आए तो उससंपे दोस्तो आपको scoring flickr करते हूं नजर आजाएगा तो दोस्तो screen flickr करने के reasons यही कुछ यहापर जाने को मिल जाते हैं ढैंक है तो अगर आपके screen भी flickr करे हैं तो आप इस video को अन्तक जरूँ देखे यहापकोiliyor कुछ solutions बताऊँँगा जो कि आपको follow करना है उसके बाद दोस्तों देखेगा आपका जो problem में किस तरीके से fix हो जाते है ठीक है अगर software के related कोई भी issue है तो definitely दोस्तों यहाँ पर problem solve हो जाएगा लेकिन दोस्तों हरूर के वज़े से कुछ problem हुआ है screen crack के वज़े से हुआ है तो उसके लिए दोस्तों आपको अलग से मैं solution बता दूँगा क्या करना चाहिए तो आप उस जिसको follow कीज़ेगा ठीक है वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को subscribe नहीं किया है तो subscribe करते हुए bell icon को click करे और अगर आप online पेसा कामाना चाहते है तो वीडियो description पर link मिल जाएगा किसी भी problem के regarding पर आप हमें Twitter पर follow करके message कर सकते है चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते है तो सबसे पहले चीज़ दोस्तों यहाँ पर screen flicker यहाँ पर अगर कर रहे है तो उसको कैसे fix करना है तो आप दोस्तों क्या कर सकते है आप अपने mobile को सबसे पहले check करके देखे कि उसमें कितना storage बचा हुआ है ठीक है तो उसके रहे दोस्तों आप simply setting पर जा सकते है file manager पर जा सकते है चेक कर सकते हैं आपका storage full है या फिर खाली है तो कई बार दोस्तों storage fully रहते हैं हमारी device में तो आपको क्या करना है junk files वगरा रहते है जो खेच रहते है mobile का उनको delete करना है unused application बहुत ज़्यादा है तो आपको unused application delete करना है और कोई bad application आपने install किया हुआ जो कि कोई भी unknown browser से आपने install किया हुआ अप्लिकेशन तो उन चीजों को delete कर दे ठीक है तो इस तरीके से आपको सबसे पहला solution follow करना है at least 40% to 30% आपका storage space खाली होना चाहिए ठीक है उसके बाद दोस्तों आपके जो mobile है उसमें जो भी application से उसको update करकी use करें कम application होगा अच्छा रहेगा उसको update करके आप यूज़ कर सकते ठीक है तो updated version का application वगरा यूज़ कीजिए सारी साथ दोस्तों आपके जो mobile software है वह भी update होना चाहिए ठीक है mobile software में जाए और mobile software को भी update कर दीजिए तो यह सारे चीज़े अगर आप एक ही साथ में करते तो आपका screen flickering problem solve हो जाएगा ठीक है तो screen flicker का problem दोस्तों कुछ इस तरीके से आप solve कर सकते अगर software के related कुछ भी issue है अगर software update करने के बाद fix हो जाता है ठीक है अगर नहीं हो रहा है तो दोस्तों यहाँ पर आपको क्या करना है setting पर जाना है scroll down करना है general management पर जाके reset option select करने और उसके बाद factory data reset कर देना है ठीक है factory data reset करने के बाद दोस्तों check करके देखे आपका screen flicker issue fix हो जाएगा by any chance अगर आपको problem आते है तो दोस्तों वह यहाँ पर basically hardware का issue हो सकते है ठीक है screen crack है या फिर कोई भी hardware के related में अगर problem आ जाते है कोई भी short circuit मरण बोट में या फिर किसी भी तरह का issue हो सकते hardware के related set तो उसके वज़द से issue होते हैं ठीक है कई बार दोस्तों screen flicker उसी वज़द से भी करते हैं तो आपको क्या करना है कोई भी service center पर जाना है ठीक है क्योंकि दोस्तों यहां पे software से अगर काम नहीं बना तो आपको hardware लिए fix करना पड़ेगा यह problem को ठीक है तो यह सारे चीज़ा आप follow कर सकते हैं तो इस वीडियो के अंदर पर दोस्तों मैंने software के related solution दिया है अगर कुछ भी problem software के वाज़े से हो रहा है तो आपको क्या करना है अगर hardware के वज़े से हो रहा है तो आपको क्या करना है ठीक है उमीद करते हैं आपको यह वीडियो बसेना होगा thanks for watching